हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम दीपेंद्र है। स्वागत है मेरे ऑनलाइन पाठशाला जिसका नाम है एग्जाम संडे। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन में है पूर्वोत्तर भारत की पहाड़ियाँ। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस सेशन में जानेंगे पूर्वोत्तर भारत की पहाड़ियाँ तथा पूर्वोत्तर भारत के प्रदेशों के बारे में। ये है आपका पूर्वोत्तर भारत। सबसे पहले बात करते हैं सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और असम। ये पूर्वोत्तर भारत के आठ राज्य हैं। सबसे पहले देखते हैं पूर्वोत्तर भारत है क्या, पूर्वोत्तर भारत से आशय क्या है। तो पूर्वोत्तर भारत से आशय है भारत के सर्वाधिक पूर्वी क्षेत्रों से, सर्वाधिक पूर्वी क्षेत्रों से है, जिनमें एक साथ जुड़े हुए सात राज्य पाए जाते हैं। ये सात राज्य देख लीजिए, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और असम। पूर्वोत्तर भारत में जुड़े हुए एक साथ सात राज्य को सेवन सिस्टर स्टेट्स बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सेवन सिस्टर स्टेट्स बोला जाता है। ये सातों राज्य एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और पूर्वोत्तर भारत का आठवां राज्य सिक्किम, जो सेवन सिस्टर स्टेट्स का पार्ट नहीं, लेकिन पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है। पूर्वोत्तर भारत की जो संस्कृति है एक दृढ़ जातीय संस्कृति है, अर्थात यहाँ पर संस्कृतिकरण बिल्कुल नहीं हुआ है। जैसे हम देखते हैं कि शेष भारत में, पूर्वोत्तर भारत के अलावा जो शेष भारत है, इनमें एक संस्कृतिकरण हुआ है। जैसे से हमारे देश में सबसे पहले कौन आए? आर्यंस आए हैं। आर्यंस जब आए हैं तो यहाँ के रहने वाले लोकल लोगों के साथ उनका इंटरेक्ट हुआ है। इंटरेक्ट हुआ है तो उन, उनकी जो संस्कृत है लोकल लोगों के संस्कृति के साथ मैच किया है, एक दूसरे से कुछ ना कुछ ग्रहण किया है, इससे एक संस्कृतिकरण हुआ है। इसके बाद पर्शियन आए हैं, पर्शियन ने अपने यहाँ से कुछ ना कुछ लेकर आए होंगे और यहाँ के लोकल जो आर्यंस हो गए थे, लोकल रहने वाले लोग, उनके साथ कुछ इंटरेक्ट हुआ तो वहाँ पर संस्कृतिकरण हुआ। इसके बाद सात सौ बारह ईस्वी में मुस्लिम लोग आए हैं, वहाँ से भी संस्कृतिकरण हुआ है, वहाँ से भी कल्चर का आदान प्रदान हुआ है। इसके बाद अंग्रेज आए, पुर्तगाली आए, मतलब जो भी जो लोग आए हैं वो भारत में उनका संस्कृत, भारत में आने से वहाँ के जो रहने वाले लोगों का संस्कृतिकरण हुआ है। लेकिन जो पूर्वोत्तर भारत में जो लोग रहते थे उनका संस्कृतिकरण बिल्कुल नहीं हुआ है। एक्चुअली उनका कारण क्या है कि असम के अलावा जितने भी यहाँ पर जितने भी पूर्वोत्तर भारत के राज्य हैं, सभी राज्य में एक आदिवासी, एक आदिवासी लोग रहते थे। मतलब पूरा जो क्षेत्र है पूरा एक पहाड़ी क्षेत्र है, पर्वतीय क्षेत्र है, यहाँ पर नदियाँ हैं, पूरा मतलब एक तरह से वहाँ पर आदिवासी लोग रहते थे। उनकी एक पर्सनल कल्चर था, पर्सनल संस्कृति थी, एक इंडिविजुअल संस्कृति थी। वो संस्कृति उन लोगों के समुदाय के साथ बिल्कुल जुड़ी हुई थी, एक खास बॉन्डिंग बनाती थी। इसकी वजह से ये जो संस्कृत है, इनके संस्कृति में कोई कल्चर में चेंज नहीं हुआ है। तो कह सकते हैं कि इनकी, इनका, इनके दृढ़ जाति संस्कृति की वजह से इनके संस्कृतिकरण नहीं हुआ, कल्चरलाइजेशन नहीं हुआ है। और दूसरी बात, यहाँ के लोगों को जो लैंग्वेज है ये तिब्बती और बर्मी भाषाओं का यूज करते हैं। इस वजह से यहाँ के लोग जो शेष भारत के लोगों से भिन्न हैं। अब बात करते हैं पूर्वोत्तर भारत शेष भारत से कैसे जुड़ा हुआ है। तो फ्रेंड्स ये आपका वेस्ट बंगाल है, ये जो इलाका है पूरा वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल है, ठीक है। ये आपका बांग्लादेश है, ये आपका सिक्किम है, ये बांग्लादेश है, ये वेस्ट बंगाल है, ये आपका असम है। इन दोनों के बीच में अब ये भूटान है, भूटान और बांग्लादेश के बीच में एक पतला कॉरिडोर है जिसको siligudicaridor बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? siligudicaridor, जिसकी औसत जो चौड़ाई है 21 किलोमीटर से लेकर 40 किलोमीटर के बीच में है। इसको चिकन नेक भी बोला जाता है। जैसे चिकन की गर्दन पतली होती है, इसी तरह इसका भी जो चौड़ाई कम होने की वजह से इसको, इसकी जो पट्टी है इसको सिलीगुड़ी, siligudicaridor बोला गया है, अर्थात बिल्कुल पट्टी, सकरी पट्टी है। ये siligudicaridor की सहायता से पूर्वोत्तर भारत शेष भारत से जुड़ा हुआ है। अब याद करिए आप, 2-3 साल पहले भारत और चाइना के बीच एक डोकलाम प्रकरण हुआ था, डोकलाम विवाद हुआ था। एक्चुअली उसको समझते हैं डोकलाम विवाद को। ये आपका भूटान है, ये आपका सिक्किम है, ये आपका, आपका कॉरिडोर है, ये आपका चाइना है। तो चाइनीज जो मिलिट्री है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी, ये आपकी यहाँ पर प्रवेश कर गई थी, इंटर कर, कर गई थी, इस डोकलाम एरिया में प्रवेश कर गई थी और यहाँ से इंडियन मिलिट्री प्रवेश कर, कर गई थी। एक्चुअली अब, अब बात करेंगे कि इंडियन मिलिट्री अपनी सीमा छोड़कर ऊपर कैसे पहुंच गई, डोकलाम एरिया पर कैसे पहुंच गई। ये जो डोकलाम है ये भूटान का हिस्सा है और भारत और भूटान के बीच एक ट्रीटी हुई थी। इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग जितने भी भूटान की इंटरनेशनल बाउंड्री सबकी सब उस बाउंड्री की प्रोटेक्शन इंडियन आर्मी करेगी, ठीक है। जैसे यहाँ पर पीएलए पीपल्स लिबरेशन आर्मी आई है तो उसकी जो उसकी उसको काउंटर करने के इंडियन मिलिट्री डोकलाम पठार पर पहुंची है जो भूटान का हिस्सा है। यहाँ पर 72 दिनों तक लगभग गतिरोध चलता रहा। अंत में दोनों कंट्रीज के बीच एक मीटिंग के तहत दोनों सेनाएं अपनी यथास्थिति पर पहुंच गई। बाद में अपनी ये सेना इधर चाइना की पहुंच गई, ये भारत की इधर आ गई। तो डोकलाम विवाद एक भारत और चाइना के बीच हुआ था। और जो ये siligudicaridor है ये एक संवेदनशील क्षेत्र है। अगर इस क्षेत्र को ब्लॉक कर दिया जाए तो पूर्वोत्तर भारत शेष भारत से बिल्कुल अलग हो जाएगा। इसी वजह से यहाँ से भूटान की जितनी भी इंटरनेशनल बाउंड्री, सभी बाउंड्री में भारतीय सेना रहती है। बस और अब बात करते हैं इस पूर्वोत्तर भारत के विकास के लिए भारत सरकार ने किस प्रकार की संस्था की स्थापना की है। तो पूर्वोत्तर भारत के जितने भी राज्य हैं सभी राज्यों के आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक और आर्थिक विकास के लिए, आर्थिक भी कह सकते हैं, राजनैतिक भी करते हैं, खास करके सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए भारत सरकार ने 1971 में NEC N E C NEC N E C northern east council उत्तर पूर्वी परिषद की स्थापना एक केंद्रीय केंद्रीय पर, एक केंद्रीय परिषद की तरह किया था। ठीक है, अर्थात एक केंद्रीय संस्था की तरह किया था। नेक की स्थापना भारत सरकार ने 1971 में एक केंद्रीय संस्था के रूप में किया था। इस संस्था का प्रमुख कार्य है पूर्वोत्तर भारत के सभी आठों राज्यों के आर्थिक, राजनैतिक, सामाजिक सुविधाओं को उनका एक रोड मैप तैयार करना। ठीक है, अब बात करते हैं जो पूर्वोत्तर भारत की जितनी भी बाउंड्री है, पूर्वोत्तर भारत के जितने भी राज्य हैं, इन सब, ये सभी राज्य किसी न किसी स्टेट स्टेट के साथ बाउंड्री का निर्धारण करते हैं। किसी न किसी इंटरनेशनल जो राज्य हैं ये किसी न किसी कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। देखते हैं अरुणाचल प्रदेश, देखिए ये अरुणाचल प्रदेश है, चाइना के साथ बाउंड्री शेयर करता है। ठीक है, ये नागालैंड है, म्यांमार के साथ बाउंड्री शेयर करता है। ठीक है, ये आपके चाइना के साथ बाउंड्री शेयर करता है। ये नागालैंड म्यांमार के साथ बाउंड्री शेयर करता है। मणिपुर म्यांमार के साथ बाउंड्री शेयर करता है। ठीक है, ये मिजोरम है। मिजोरम देखिए एक तरफ ये म्यांमार के साथ बाउंड्री शेयर करता है, दूसरी तरफ ये बांग्लादेश के साथ बाउंड्री करता है, बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है। देखिए मिजोरम नीचे है, म्यांमार इस तरफ है, म्यांमार के साथ बाउंड्री शेयर करता है, दूसरा बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है। अब आते हैं त्रिपुरा पर। त्रिपुरा देखिए बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है और मेघालय जो है बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है, और जो आसाम है ये भूटान के साथ बाउंड्री शेयर करता है, भूटान के साथ बाउंड्री शेयर करता है। और ये सिक्किम है, देखिए सिक्किम पूर्वोत्तर भारत का एक ऐसा राज्य जो पूर्वोत्तर भारत का एक ऐसा राज्य जो तीन देशों के साथ बाउंड्री शेयर करता है, नेपाल, इधर नेपाल, भूटान, इधर चाइना। चाइना तीन देशों के साथ बाउंड्री शेयर करता है। अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए कि पूर्वोत्तर भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो तीन देशों के साथ बाउंड्री शेयर करता है, तो डेफिनेटली सिक्किम। अगर दो देशों के साथ बाउंड्री शेयर करता है तो मिजोरम। अब बाकी तो सभी एक एक देश के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। ठीक है, और देखा जाए तो मोटा मोटा अगर देखा जाए तो हमें पूर्वोत्तर भारत का इतिहास, पूर्वोत्तर भारत का इतिहास 20 फरवरी 1826 से ज्ञात होता है। एक्चुअली जो आज के जितने भी स्टेट है सब पहले एक दूसरे से जुड़े हुए थे और इस पूरे क्षेत्र पर अहोम वंशी राजाओं का शासन था। कौन से वंश के राजाओं का शासन था? अहोम वंशी राजाओं का शासन था। इस आसाम को पहले कामरूप के नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो यहाँ पर अहोम वंशी राजाओं का शासन था। 20 फरवरी 20 फरवरी 1826 को ब्रिटिश, ब्रिटिश भारतीय शासन, ब्रिटिश औपनिवेश, औपनिवेशिक शासन तथा अहोम वंशी राजाओं के बीच एक संधि हुई, एक ट्रीटी हुई 20 फरवरी 1826 को, जिसको यंडूब ट्रीटी बोलते हैं। यंडूब, यंडूब की संधि या यंडूब ट्रीटी बोलते हैं। इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग पूर्वोत्तर भारत का पूरा राज्य ब्रिटिश शासन के अधीन हो गया। ठीक है, तो 20 फरवरी 1826 कौन सी संधि हुई है? यंडूब की संधि। इस संधि के द्वारा क्या हुआ? पूर्वोत्तर भारत का जितना राज्य है ब्रिटिश शासन के अंतर्गत आ गया है और तभी से हमें पूर्वोत्तर भारत का जो इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। siligudicaridor हमने पढ़ ही लिया है। इसके बाद अब बात करते हैं, एक बार फिर देखते हैं कि कौन-कौन सी बाउंड्री का निर्धारण करता है। देखिए अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर, जो चाइना के साथ बाउंड्री शेयर करता है। नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा। नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा। किसके साथ बाउंड्री शेयर करते हैं? म्यांमार के साथ। मणिपुर की राजधानी क्या है? इम्फाल। किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? म्यांमार के साथ। मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल। ठीक है, आइजोल किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? आप म्यांमार और बांग्लादेश के साथ। त्रिपुरा की राजधानी क्या है? अगरतला। किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? बांग्लादेश के साथ। आप मेघालय, मेघालय की राजधानी क्या है? शिलांग। किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? बांग्लादेश के साथ। और आसाम की राजधानी दिसपुर है, किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? आ, ये शेयर करता है भूटान के साथ। और सिक्किम की राजधानी गंगटोक है, जो किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? भूटान, नेपाल और चाइना के साथ बाउंड्री शेयर करता है। तो ये भी हमारा कंफर्म हो गया। अब देखिए पूर्वोत्तर भारत की पहाड़ियों के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, कुछ जानते हैं पूर्वोत्तर भारत की पहाड़ियों में। अब हम मोटा-मोटा ये जान गए कि पूर्वोत्तर भारत में 8 स्टेट हैं, ठीक है, और जो भारत की जो पूर्वोत्तर भारत की जो पहाड़ियां हैं वो मुख्यतः 6 राज्यों पर ही विस्तृत हैं, 6 राज्यों तक विस्तृत है। और ये पहाड़ियां सीधा म्यांमार तक चली जाती हैं, भूटान के ऊपरी हिस्से में चली जाती हैं, ठीक है। ये पहाड़ियाँ पहले हम अरुणाचल प्रदेश से शुरू करते हैं। तो अरुणाचल प्रदेश की पहली पहाड़ी डाफला है, मेरी है, अबोर है, मिसमई है, पटकाई बूम है। तो कौन कौन सी है अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ी? डाफला है, मेरी है, डाफला हो गई पहले, दूसरी मिरी हो गई, तीसरी अबोर हो गई, चौथी मिसमई हो गई, पांचवी पटकाई बूम हो गई। ये पांचों अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ियां हैं, ठीक है। अब नीचे आते हैं नागालैंड की। देखिए नागालैंड की पहाड़ी कौन सी है आपकी? ये छठी नंबर की। इसको क्या, क्या बोलते हैं? इसको नागा हिल्स बोलते हैं, ठीक है। नागा पहाड़ी, नागा पहाड़ी ये मैंने लिख दिया है, नागा पहाड़ी ये कहाँ की है? नागालैंड की, ठीक है। तो यहाँ पर एक चोटी है जिसको बोलते हैं माउंट सारामती। क्या बोलते हैं? माउंट सारामती।
माउंट सारामती, ठीक है, माउंट सारामती। ये माउंट सारामती नागालैंड की सबसे बड़ी चोटी है जो नागालैंड और म्यांमार के बीच बाउंड्री का निर्धारण करती है। नीचे है मणिपुर। मणिपुर की जो मुख्य पहाड़ी है वो पूर्वी मणिपुर पहाड़ी के नाम से जानी जाती है। कौन सी? पूर्वी मणिपुर पहाड़ी। और नागालैंड की नागा हिल्स या नागा पहाड़ी के नाम से जानी जाती है। मणिपुर की पूर्वी मणिपुर की पहाड़ी के नाम से जानी जाती है। नीचे आपका मिजोरम है। मिजोरम की जो पहाड़ी है मिजो हिल्स इसका नाम है। क्या नाम है? Mizo hills. Mizo hills. Tripura में कोई बड़ी पहाड़ी नहीं है। मेघालय में गारो, खासी, जैंतिया, तीनों पहाड़ी आपकी हैं, गारो, खासी, जैंतिया। और आपकी असम में बराइल, मिकिर, रेगमा, ठीक है। असम में कौन कौन सी है? बराइल, मिकिर, रेगमा। मेघालय में गारो, खासी, जैंतिया। अरुणाचल प्रदेश में डाफला, मिरी, अबोर, मिसमई, पटकाईबुम, ठीक है। और नागालैंड में नागा हिल्स या नागा पहाड़ी है। मणिपुर में पूर्वी मणिपुर पहाड़ी है। मिजोरम में मिजो लुसाई पहाड़ी है। और मेघालय में गारो, खासी, जैंतिया। इस गारो खासी जैंतिया में कभी-कभी ये आ जाता है कि इनमें से सबसे ऊंची पहाड़ी कौन सी है या इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। तो गारो खासी जैंतिया में सबसे ऊंची चोटी खासी की शिलांग पीक है। कौन सी है? शिलांग पीक। शिलांग पीक कितने मीटर, कितने मीटर ऊंची है? 1913 मीटर। ये यूपी पीसीएस लोअर पीसीएस में क्वेश्चन आया था कि मेघालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो डेफिनेटली शिलांग पीक है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 1913 मीटर है, जो किसका भाग है? खासी पहाड़ी का भाग है। और शिलांग चोटी में एयरफोर्स स्टेशन भी बनाया गया, एयरफोर्स का एयरफोर्स स्टेशन भी बनाया गया है। बराइल, रिकी, रेगमा, मिकिर ये असम की पहाड़ी है। अब देखिए जो ये शिलांग पीक है वो गारो खासी जैंतिया तीनों पहाड़ी के सम्मिलित रूप को शिलांग पठार बोलते हैं, ठीक है। इस पूरे गारो खासी जैंतिया के सम्मिलित रूप को क्या बोलते हैं? शिलांग पठार बोलते हैं। और शिलांग पठार कहाँ तक फैला हुआ है? ये आपका असम के कार्बी एलोंग क्षेत्र तक फैला हुआ है। पूरा कहाँ तक फैला हुआ है? कार्बी एलोंग क्षेत्र तक पूरा फैला हुआ है। अगर आ जाए कि असम का जो पठार या शिलांग का जो पठार है वो कहाँ असम के किस हिस्से तक फैला हुआ है, तो कार्बी एलोंग तक फैला हुआ। कार्बी एलोंग का क्षेत्र भी शिलांग पठार के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि बराइल रे बराइल रेगमा मिकिर की जो पहाड़ियां हैं ये किसका पार्ट है, उनमें एक ऑप्शन हिमालय भी होता है। तो लोग क्या सोचते हैं कि स्टूडेंट क्या सोचता है कि ये जो असम है पूरा चोटियों वाला इलाका पूरा हिमालय का ही पार्ट है, तो हिमालय में टिक कर देता है, लेकिन नहीं, ये जो बराइल मिकिर रेगमा जो है ये किसका पार्ट है? शिलांग पठार का। शिलांग पठार मेघालय के साथ साथ ये कार्बी एलोंग पहाड़ क्षेत्र तक भी फैला हुआ है असम के, इसलिए ये बराइल रेगमा मिकिर किसका भाग है? ये शिलांग पठार का, ठीक है। अब शिलांग पठार की बात करते हैं तो शिलांग पठार किसका भाग है? देखिए ये आपका वेस्ट बंगाल है, ये पूरा आपका वेस्ट बंगाल है, ऐसे करके वेस्ट बंगाल है, तो ये वेस्ट बंगाल में एक राजमहल पहाड़ी है, ठीक है। राजमहल पहाड़ी का पूर्वी विस्तार है, देखिए पूर्व पश्चिम, पश्चिम में राजमहल पहाड़ी है, पूरब में क्या है, यह कि शिलांग पठार है। तो राजमहल पहा राजमहल पहाड़ी का पूर्वी विस्तार शिलांग पठार है, ठीक है, ये शिलांग पठार है, इसका विस्तार है पूरा। लेकिन बीच में एक गैप सा आ जाता है। एक्चुअली गैप इस वजह से आ जाता है, जो हिमालयी नदियां हैं आपकी हिमालय से निकल करके सिंधु, वो सॉरी ब्रह्मपुत्र और गंगा, जब यहाँ से होते हुए अरब सागर में प्रवाहित होती हैं, अरब सागर में जब प्रवाहित होती हैं तो इनके इनका जो बीच का पार्ट है वो कट जाता है, इसकी वजह से इन दोनों के बीच में एक गैप दिखाई देता है। अर्थात राजमहल पहाड़ी और शिलांग पठ पहाड़ी या शिलांग पीक या शिलांग पठार के बीच एक गैप सा दिखाई देता है, जिसको राजमहल गारो गैप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? राजमहल गारो गैप या मालदा गैप भी बोलते हैं। कभी कभी आ जाता है मालदा गैप किसका हिस्सा है, राजमहल पहाड़ी और शिलांग पीक का, वो मैच करना पड़ता है, ठीक है। या फिर राजमहल गारो गैप किसका हिस्सा है, राजमहल पहाड़ी या शिलांग पीक का। कभी कभी ये आ जाता है जो शिलांग पठार है, शिलांग पठार है किसका भाग है, हिमालय का भाग है, और भी चीजें और भी ऑप्शन देते हैं, और राजमहल पहाड़ी का। तो आपको टिक मारना है जो शिलांग पठार है ये राजमहल पहा, पहाड़ी का पूर्वी विस्तार है, ठीक है। और राजमहल पहाड़ी किसका पूर्वी विस्तार है, यहाँ से अगर आप देखेंगे पीछे तो झारखंड में छोटा नागपुर का पठार है, तो छोटा नागपुर का पठार का पूर्वी विस्तार राजमहल पहाड़ी है। राजमहल पहाड़ी का पूर्वी विस्तार क्या है, शिलांग पठार है। शिलांग पठार का अंग कौन से है, बराइल, रेगमा, मिकिर पहाड़ी शिलांग पठार का ही भाग है, ठीक है। मेघालय को मेघ बादलों का एक राज्य भी कहा जाता है। यहाँ पर पूर्वोत्तर भारत का ऐसा राज्य है जहाँ पर स्थानीय शासन व्यवस्था भी पाई जाती है। गारो खासिया, गारो खासी जयंतिया जिलों में स्थानीय शासन प्रणाली भी पाई जाती है। यह है असम। और अब पूर्वोत्तर भारत के अब पूर्वोत्तर भारत के बारे में कुछ विशेष तथ्य भी पढ़ते हैं, ठीक है। आ, आपने डाफला मिरी अभी तो यहाँ हो देख लीजिए, पूर्वोत्तर भारत की पहाड़ियाँ सबसे पहले हमने पढ़ाया था पूर्वोत्तर भारत की पहाड़ियाँ। देखिए डाफला, मिरी, अबोर, मिसमई, पटकाईबुम, ये किसके पार्ट हैं? ये आपके अरुणाचल प्रदेश के पार्ट हैं। किसके पार्ट हैं? अरुणाचल प्रदेश के, ठीक है। नागा पहाड़ी किसका पार्ट है? नागालैंड का। पूर्वी मणिपुर, मणिपुर का। मिजो लुसाई आपके मिजोरम की। अब गारो खासी जयंतिया जो है ये आपकी गारो खासी जयंतिया किसके? मेघालय की। अब बराइल, रेगमा, मिकिर ये आपकी असम की पहाड़ियां हैं। कभी कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि असम की तीन पहाड़ियां बराइल, रेगमा, मिकिर दे देता है और एक दूसरी स्टेट की पहाड़ी दे देता है, उसमें मैच करने इनमें से कौन सी असम की पहाड़ी नहीं है, तो आपको फाइंड करना पड़ता है, ठीक है। इसके बाद गारो खासी जयंतिया भी आपको याद करना है कि ये मेघालय की पहाड़ी है। बराइल, रेगमा, मिकिर ये आपकी असम की पहाड़ी है। और मिजो लुसाई तो मिजोरम की आपके नाम से पता चल जाता है। पूर्वी मणिपुर नाम से पता चलता है, मणिपुर की नागा पहाड़ी आपकी नागालैंड की है। अब देखिए डाफला, मिरी, अबोर, मिसमई, पटकाई भूम, ये आपको लर्न करना है कि ये अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ी है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ जो जो कृषि होती है पूर्वोत्तर भारत में, क्योंकि पूर्वोत्तर भारत कोई प्लेन इलाका नहीं है, पूरा एक तरह से पहाड़ी पर्वतीय नदियों, कम से कम एक सैकड़ा नदियाँ पूर्व हिमालय से निकल करके पूर्वोत्तर भारत में से अरब सागर में प्रवाहित होती हैं। तो पूरा एक तरह से ये कटा छटा पार्ट है। यहाँ पर खेती कैसे होती है, तो खेती यहाँ पर सीढ़ीदार खेतों में कृषि की जाती है। ठीक है, यहाँ जो कृषि की जाती है सीढ़ीदार खेतों में कृषि की जाती है। सीढ़ीदार खेत कैसे बनते हैं, देखिए एक जैसे पहाड़ी है, उसी पहाड़ी के ऊपर सीढ़ीदार खेत बनाए जाते हैं। ठीक है, सीढ़ीदार खेत बनाने के लिए वहाँ के आसपास के इलाके के जो पेड़ होते हैं काट लिए जाते हैं। काटने के बाद उसकी उस इलाके की एक परत मिट्टी निकाल कर एक कॉर्नर में डाल दी जाती है। इसके बाद मेड़ बनाई जाती है, मेड़ पत्थर लकड़ी की सहायता से मेड़ बना दी जाती है। इसके बाद जो कॉर्नर पहले जो कॉर्नर मिट्टी निकाली गई है, जो कॉर्नर पड़ी होती है, उस मिट्टी को फिर से खेतों में डाल दिया जाता है ताकि वो मिट्टी बहुत उपजाऊ होती है, नाइट्रोजन से भरपूर होती है, फिर उसमें वो पैदावार होता है। इस प्रकार इन सीढ़ीदार खेतों की जो चौड़ाई है वो आपकी जो पहाड़ी की हाइट है या ढाल है, ढाल की प्रकृति पर डिपेंड करती है। अगर ढाल ज़्यादा होगी तो उसकी खेत की चौड़ाई कम होगी, अगर ढाल कम होगी तो उसकी चौड़ाई ज़्यादा होगी। ये सीढ़ीदार खेत इस तरह बनाए जाते हैं। अब सीढ़ीदार खेतों की सिंचाई किस तरह की जाती है? सीढ़ीदार खेतों की सिंचाई वहाँ पर पूर्वोत्तर क्षेत्र में बांस की खेती बहुतायत मात्रा में होती है। ठीक है, और बांस बहुत बड़े होते हैं और पोले होते हैं। इन बांसों की सहायता से वो अपने सीढ़ीदार खेतों की सिंचाई करते हैं। बहुत दूर से बांस से एक बांस दूसरे बांस से, इसे बांस की एक सीरीज बनाकर अपने खेतों में सिंचाई करते हैं। इस तरह की सिंचाई प्रणाली को देसी सिंचाई प्रणाली भी कह सकते हैं। लेकिन भारतीय कृषि अनुसंधान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद जिसकी स्थापना 1956 में, भारतीय कृषि अनुसंधान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद जिसकी स्थापना 1956 में हुई थी, उन्होंने इस देसी प्रणाली को भूमि और जल प्रबंध की एक तकनीक बना मानती है, भूमि और जल प्रबंध की एक तकनीक मानती है। ठीक है, उनका ये कहना है कि जो देसी प्रणाली है भूमि के संरक्षण के साथ साथ जल का भी संरक्षण करती है। ठीक है, और ये जो देसी प्रणाली है ये संसाधनों के रख रखाव के लिए कार संसाधनों के रख रखाव में ही कारगर नहीं है, बल्कि पैदावार भी इससे अच्छी खासी होती है। ठीक है, अब बात करते हैं झूम खेती की। झूम खेती या शिफ्ट कृषि, झूम खेती या शिफ्टिंग कृषि, झूम खेती, झूम की खेती कैसी होती है? ठीक है, झूम खेती, झूम की खेती ऐसी होती है कि वहाँ के आदिवासी लोग किसी स्थान को साफ करके वहाँ खेती करने लगते हैं। इसके बाद जब दो तीन सालों में वहाँ पर उपजाऊपन खत्म हो जाता है तो दूसरी जगह खेती करने लगते हैं, उसको झूम की खेती बोलते हैं। इससे पर्यावरण को बहुत ढेर सारा नुकसान होता है, क्योंकि जिस इलाके में खेती करते हैं वहाँ के पेड़ काट दिए जाते हैं, जला दिए जाते हैं, इसके बाद वहाँ पर खेती करते हैं, इसके बाद दो तीन साल बाद दूसरी जगह खेती करने लगते हैं, ठीक है। तो ये झूम की खेती हो गई, सिंचाई हो गई। और मेघालय के नागालैंड नागालैंड के मकोंगचुंग तथा मणिपुर के कुछ कुछ इलाकों में बांस की खेती जो होती है, बांस की खेती में सिंचाई प्रणाली बहुतायत मात्रा में की जाती है। इसके बाद मेघालय की जो झील हैं, झीलों को जो पानी है नीचे लाने के लिए भी बांसों की सहायता से नीचे लाया जाता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इसको जो मैंने पढ़ाया है उसको आप अपनी कॉपी में नोट करिएगा, ठीक है। पहले नोट क्या करिएगा, पूर्वोत्तर भारत है क्या, हमने पढ़ा क्या पूर्वोत्तर भारत है क्या। पूर्वोत्तर भारत से से भारत के सर्वाधिक पूर्वी क्षेत्रों से है, जिनमें एक साथ जुड़े सात राज्य पाए जाते हैं, जिनको सेवन सिस्टर स्टेट्स बोलते हैं। सेवन सिस्टर स्टेट कौन कौन से राज्य हैं, सभी राज्य नोट कर लीजिएगा। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और असम। सिक्किम नहीं है। देशों की जो बाउंड्री का निर्धारण है, 2000 किलोमीटर जो हर प्रदेश की बाउंड्री का निर्धारण है, वो किन किन देशों के साथ इनकी बाउंड्री शेयर होती है, ये भी नोट कर लीजिएगा। नेपाल, अरुणाचल प्रदेश किसके साथ करता है, ये सब कर लीजिएगा। इसके बाद siligudicaridor, इसके बारे में नोट करिएगा। डोकलाम प्रकरण के बारे में नोट करिएगा, ठीक है। आ, siligudicaridor की जो चौड़ाई है कितने किलोमीटर लंबी, कितने किलोमीटर चौड़ी है, ये भी नोट करिएगा। इसके बाद सभी प्रदेश की राजधानियाँ नोट करिएगा। इसके बाद सभी प्रदेश की पहाड़ियाँ नोट करिएगा। मैंने यहाँ पर लिख दिया डाफला, मिरी, अबोर, मिसमाई, पटकाईबुम, नागा पहाड़ी, पूर्वी मणिपुर पहाड़ी, मिजोलुसाई, गारो, खासी, जयंती, बराइल, रेगमा, मिकिर। असम की कौन सी पहाड़ी है? बराइल, रेगमा, मिकिर, गारो, खासी, जयंतिया, ये आपकी मेघालय के, मिजोलुसाई मिजोरम की, पूर्वी मणिपुर मणिपुर की, नागा पहाड़ी ना, नागालैंड की, पटकाईबुम, डाफला, मिरी, अबोर, मिसमाई और पटकाईबुम, ये आपके अरुणाचल प्रदेश के, ये नोट कर लीजिएगा। इसके बाद नोट करिएगा शिलांग पठार और राजमहल पहाड़ी के बीच जो गैप बन गया है उसको राजमहल गारो गैप या मालदा गैप बोलते हैं, ये नोट करिएगा, ठीक है। किन कि, किन नदियों की वजह से बना है, तो आपकी हिमालय से निकलने वाली ब्रह्मपुत्र और गंगा नदियों के कारण यहाँ पर एक गैप सा बन गया है जिसको राजमहल गारो गैप बोलते हैं, ठीक है। राजमहल पहाड़ी का पूर्वी विस्तार कौन सा, शिलांग पठार। शिलांग पठार का विस्तार क्या है, बराइल, रेगमा, मिकिर है, ठीक है। राजमहल पहाड़ी किसका विस्तार है, छोटा नागपुर पठार का, ये नोट कर लीजिएगा। झूम की खेती क्या है, ये नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और सीढ़ीदार खेत क्या है, ये नोट कर लीजिएगा। उनकी सिंचाई कैसे होती है, ये नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और मेघालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, शिलांग, ये नोट कर लीजिएगा, ठीक है। माउंट सारामती जो नागालैंड और म्यांमार के बीच बाउंड्री का निर्धारण करती है, ये नोट कर लीजिएगा, ठीक है। <coughs> आज के लिए इतना काफ़ी है। इतना नोट करने के बाद लर्न करिएगा। इसके बाद अगले टॉपिक में पढ़ाऊंगा पूर्वोत्तर भारत के जो राज्य हैं, हर एक इंडिविजुअल स्टेट के बारे में कुछ पॉइंट्स उनके बारे में पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये हमारा पूर्वोत्तर भारत स्टार्ट खत्म हो जाएगा, पहाड़ियाँ अभी खत्म हो जाएंगी और पूर्वोत्तर भारत के बारे में खत्म हो जाएगी। मिलते हैं अगले सेशन पर, तब तक के लिए गुड नाइट।